हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ सर्वेस आज हम आया है स्मार्ट वील के सरूम जिस गारी का रिवीव कर निकलिया आया है आपको सामने दिख रही होगी चिहां यह है एल्टो एटेंडेट अगर इसके वेरियंट की बात करें तो तीन वेरियंट में आ जाती है एस्टीडी एलेकसाई ओप्शनल वीकसाई प्लस वहीं जन ओप्शन बिल जाता है आट्टो सीशी का थी सेंडेट पेट्रोल इजिन जो आपको 47 पेस की पाउद देता है 69 नूटो मीटर मीटर के साथ फाइव स्पीड मैनुएल गेरबॉक्स के साथ आती है माइलेश की बात क डिजाइन से गारी काफी सिंपल है आपके द्माग और आपकी आँखों के जादा जोर नहीं लगाना पड़ता है सारी चीजे वह मंसे कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है एक सिंपल होने के साथ साथ इसलिए लोग इस गारी को काफी ज़्यादा पसंद करते हैं कॉम्पैक्ट डिजाइन होने के विए से कहीं भी आप ले जा सकते हैं चाहे पतली से पतली गल्ली हो आपके घर में दो बुलेट की पार्कि होती तो मैं भी ऐसे निकल जाता है लेकिन फिर भी बड़ी अच्छा परफॉर्म करती है खराब रास्टे पर टायर सेक्षन काफी अच्छे मिलते हैं 80 सेक्षन के चार टायर मिल जाते हैं जिसके वैसे अच्छे खराब रास्टों पर चल सकती है फ्रेंट में देखेंगे तो ज्यादा कुछ नहीं आपको वही हाइलोजन हैड्लैंप और इंडिकेटर मिल जाता है डिजाइन आप देख सकते हैं वही पुरानी वाली डिजाइन मिलती है सुचकी का लोगो मिल जाता है साथ ही में वह लोवर ग्रिल में आपको कोई भी फॉग लैंप नहीं मिलता है तो इस समय आप लेजिए क्योंकि काफी अच्छा उफर मिल ला है आपको इस समय डिस्काउंट की बात के तो आठ हजार रुपय का डिस्काउंट मिल ला है जिसकी वैसे गारी की ऑन रूट प्राइजिंग हो जाती है स्मार्ट वील गोरब कुर यूपी में चाल लाख पच इंडिकेटर मिल जाता है ताय सेक्षन के बात के टायर में आप देख सकते है स्टील रिंप मिलता है लेकिन इस सेक्षन की बात करें तो आपको मिल जाता है 145-88-12-inch स्टील रिंप मिलता है साथ में आपको विल कवर भी आफर किया गया चलते हैं विजगारी की रियर प्रोफाइल चेक कर लेते हैं साइट से गारी अच्छी लगती है देख सकते हैं आप या साइट से काफी कॉंपैक डियाइन लगता है रियर से भी गारी काफी जादा शांदाल लगती है आप देख सकते हो simple look है अच्छा look है टेल लेंप में हाटाल बोक है इंडिकेटर और वाग लैंप भी आपको मिल जाता है प्रसिट को यहां से खुलता है कि से भी को सकते हैं और आप यहां से और करके बूट खोल सकते हैं देखिए यहां पर बूट का बटन मिल जाता है यहां पर खीचेंगे लिवर तो पूट आपका ऊपन हो गया देख सकते हैं बूट काफी शांदार है वेल कवर्ड है 177 लिटर का आपको बूट मिल जाता है जो एक सीटी परफस के लिए काफी ज्यादा बूट है नीचे स्पेर विल भी आपको सीम साइज का ही मिलता है हाँ है देख सकते हैं अपने साइज के साफ से ठीक और अफ्र करती आपको अब चलते हैं इसके फ्रंट को चुख कर लेते हैं क्या-क्या चीज है फ्रंट में आपको वक्र किया गया है इस वेरियन में चार्यिए बैठते हैं इसमें देख प्ते रहें हमें सिंपल सा स्टेरिंग मिलता है नॉर्मल सा ज्यादा कोई चेंजेस नहीं है वहीं और Senua क्ल एंट लॉक मलता है चोटी सीम एडी मिलती हैं जो देखने के काम में आती है इंटर्ज 음सिन दे लिए पर नहीं किया गया है यहां पर थोड़ी बहुत जगा मिल जाती है का फोल्डर मिल जाते हैं दो फाइव स्ट्रीट गेर बॉक्स दो पाउर विंडो आपको मिल जाती है करते हैं यहां से आफ से डावन कर सकते हैं है यंसाँ बेट कलॉब बॉक्स काफी बड़ा देеш रहे हैं काफी बड़ा बोक्स डैस्बोर्ड आप देख सकते हैं ठीक ठाक साइज है उपर आपको आपको आयरबियंज आपको सिंपल सा मिलता है रिदिंग लेंप भी मिल जाती है तेख सकते हैं यहां भी आपको कोई भी ड्याटी मेर नहीं दिया जाता है चलिए यह दोर को आपको देख सकते है डूल कलर में आपको दोर मिल जाता है अब ङक्ट आपको मिलता है यहाँ पर वाइट में मिलती है बीज ग्लोट सा मिलता है यहाँ फिर की यूनिट मिल जाती आदपा अजय आफको आगे कि वार्वियम्स आपको वही सिंपल सा मिलता है कि मैनुवली एड्जेस्ट कर सकते हाथ से आप गुमावा के एक चीज आपने ध्यान दिया होगा रियर सीट में जो विंडो की साइज है क्वाटर ग्लास जो है जो भी काफी बड़ा आपको मिलता है यह अच्छी बात है इसमे चलिए डियर दोर को चेक कर लेते हैं यहां पर भी आपको बैस कलर मिल जाता है ब्लैक मैनुवली आपको विंडो की कंट्रोल बिलते हैं डोर हैंडल्स सीट कुछ इस तरह मिलती है चलिए बैठते हैं इस पर देखते हैं फैब्रिक में यह सीट मिलती है आपको फिक्स हैड ड्रेस्ट मिल जाते हैं इसमें आपको दोनों ही तरफ कि यहां पर बैठेंगे तो देख सकते हैं कैसा लेगरूम मिल ला है आगे की शीट पूरी पीछे है इसके बावजूर मुझे काफी अच्छा लेगरूम मिल ला है देख सकते हैं मेरी हाइट 58 है कि क्रैब हैंडल मिल जा अगर इस गारी को पर्चेस करना चाहते हैं तो काफी अच्छे आफर्स चल ला है तो इस्मार्ट विल गोरप पर यूपी पर संपर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में आपको सभी डीटेल्स मिल जाएगी स्वरूम के रिकार्डिंग अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब सब्सक्राइब जोग कीजिएगा आपका दिन सुब रहे धन्यवाद